hello friends welcome to my youtube channel टेकी आजीत friends अब आप अपने credit card को youpi coming करके उसे payment कर सकते हैं जिहां आप अपने रुपे credit card को youpice link करके उसे youpi payment कर सकते हैं वो भी बिना किसी चार्ज के आज की इस वीडियो में हम जानेंगे की पन पैसे credit card को link कैसे करते हैं और उसे payment कैसे करते हैं वीडियो को अन्तक जरूर देखिएगा चले शुरू करते हैं वीडियो को सबसे पहले आपको फोन पे एप ओपन करना है फोन पे एप ओपन करने के बाद उपर यूपर लेफ्ट कॉर्णर में आपको इमेज का सायन देखेगा उस पे आपको क्लिक करना है यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रोल करना है नीचे स्क्रोल करने पर आपको लिंक रुपे करिडिट कार्ड ओन यूपर का ओप्शन मिलेगा आपको उस पे क्लिक करना है यहाँ पे आपको बैंक्स की लिस्ट मिलेगी यहाँ पे जो लिस्ट दी हुई है इनमें जो बैंक्स है आप उनके रुपे करिडिट कार्ड को फॉन पे यूपे इसे लिंक कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपके पास किसी दूसरे बैंक का रुपे क्रेडिट कार्ड है तो उसे आप फॉन पर UPI से लिंक नहीं कर सकते हैं इस लिस्ट में दी गई बैंक के अलावा अगर आपके पास किसी दूसरे बैंक का रुपे क्रेडिट कार्ड है तो आप दूसरी UPA एप्स जैसे पैटी हैं भीम एप पे भी सर्च कर सकते हैं अगर आपके बैंक वहाँ पे मिलता है तो आप वहाँ पे भी लिंक कर सकते हैं अधरवाइस आपको वेट करना पड़ेगा जब तकि आपका बैंक यहाँ पे UPA transaction के लिए लिंक ना हो जाएं अब आपको उस बैंक के ओप्सन पर किलिक करना है जिसका रुपे करिडिट कार्ड आपके पास है यहाँ पे आपको प्रोसीड टू एड पर किलिक करना है अब आपको अपने करिडिट कार्ड से UPA payment करने के लिए UPA pin सेट करना होगा इसके लिए आपको नीचे सेट UPA pin पर किलिक करना है अब आपको अपने करिडिट कार्ड की details एंटर करनी होगी पहले box में आपको आपके करिडिट कार्ड के last के 6 digit एंटर करने है उसके नीचे valid up to वाले option में आपको करिडिट कार्ड की expiry date और month एंटर करना है details एंटर करने के बाद आपको proceed पर किलिक कर देना है अब आपके पास bank से OTP आएगा वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और right पर किलिक कर देना है next अब आपको यहाँ पर अपने ATM के 4 digit pin अपने credit card के 4 digit pin यहाँ पर एंटर करने है उसके बाद right पर किलिक करना है यहाँ पे आपको अपनी credit card से UPI transaction के लिए 4-digit का UPI pin set करना होगा UPI pin enter करने के बाद आपको right पे click करना है यहाँ पे आपको फिरसे अपने 4-digit UPI pin confirm करना है और right पे click करना है इशके बाद आपका جो credit card है वो UPI transaction के लिए link हो जाएगा अब आप अपने credit card से UPA transaction कर सकते हैं अपने credit card से UPA transaction करने के लिए आपको scan पे click करना है और QR code scan करना है यहाँ पे आपको एक चीज द्यान रखनी होगी कि आप क्यों business QR या merchant QR पे ही transaction कर सकते हैं इसके अलावा person to person transaction नहीं कर सकते यहाँ पे यह भी कोई जरूरी नहीं है कि आप phone पे secure phone पे merchant या business पे ही transaction कर सकते हैं आप phone पे से paytm या google पे या अन्य किसी merchant पे भी transaction कर सकते हैं credit card से UPA transaction पे आपको अभी कोई charge नहीं दिना होगा credit card UPA transaction अभी बिल्कुल free है यहाँ पे आपको amount enter करना है amount enter करने से पहले आपको ध्यान रखना होगे कि आप 2000 रुपे तक का ही transaction कर सकते हैं अगर आपको 2000 से ज्यादा का transaction करना है तो आपको 2000 के अलग अलग transaction करने पड़ेंगे amount enter करने के बाद आपको proceed to pay पे किलिक करना है यहाँ पे आपको payment option मिलेंगे जिन में से आपको अपने credit card वाला payment option चूज कर लेना है उसके बाद आपको pay पे किलिक करना है यहाँ पे आपको UPI पिन enter करने है और right पे किलिक करके अपना transaction क्लियर करना है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि transaction successful हो गया है I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो like कीजिए share कीजिए और अगर आप channel पर नए है तो channel को subscribe कीजिए thanks for watching